दूस्तो आज कल के सभी फोन में ऊपर प्रॉक्जिमिटी सिंसर देखने को मिल जाता है लेकिन आपने कभी अपने फोन के प्रॉक्जिमिटी सिंसर का यूज किया है नहीं किया होगा आज मैं आपको बताऊँगा कैसे आप इस proximity sensor का यूज करके अपने phone की battery को दो दिन तक चला सकते हो एक ऐसी trick है जिससे दुस्तों आप अपने proximity sensor से अपने phone की battery को बहुत ज़्यादा बचा सकते हो जिससे आपके phone की battery life काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और काफ़ी healthy हो जाएगी अक्सर आपने दोस्तों देखा होगा जो proximity sensor है से positive call जब आता है तो ऐसे कान के पास ले जाते हैं तो screen बन कर देता है इतना ही काम करता है लेकिन आज की जो trick है ना proximity sensor की वो किसी ने पूरी YouTube पे नहीं बताया है आज की trick देखकर आप अपने फोन की बैटरी को बहुत ज़्यादा चला सकते हो तो उसके लिए बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो and continue guys इस वीडियो को देखते रहो So guys आई मैं आपको proximity sensor की trick बताता हूँ जिससे आप अपने फोन की battery life को काफ़ी ज़्यादा चलाओगे तो उसके लिए क्या करना होगा एक छोटी सी सबसे पहले application को आपको अपने फोन में download करना पड़ेगा यह application आपको play store पे भी मिल जाएगा description में link देदूँगा वहां से भी आप इसे download कर सकते हो अब download करने एक बाद directly इसे आप open कीजे open करोगे तो आपसे यह कुछ permission मांगेगा तो आपको permission allow कर देना है permission देने एक बाद दूस्तों आपको यहाँ पर enable का option देखने को मिलेगा तो आपको सबसे पहले यहाँ से इसे enable कर देना है इसे भी आपको enable कर देना है इनेबल करने के बाद नीचे आना है यहाँ पर आपको number आप वेव देखने को मिलेगा तो इसे आपको click करके one के उपर click कर देना है ये two पर रहेगा one पर कर दिना है इसे यहां से save कर देना है उसके बाद दूसरों नीचे यह जो pocket mode है इसे भी आपको यहां से enable कर देना है यह काफी important setting बता रहा हूँ है इस ध्यान से देखिए जो setting बता रहा हूँ उसे आपको enable करना है उसके बाद दूसरों यह जो lock screen है इसे भी आपको यहां से enable कर देना है आ आपको कुछ नहीं करना है अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आखिर इसका यूज करके कैसे आप अपने फोन की बैटरी को बचाओगे अब दोस्तों देखे हमारे फोन में यह जो एप्लिकेशन है यह पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुकी है अब क्या होगा अगर दो स्क्रीन अन हो जाती है अन होनिक बाद पूरा टाइम अन राती है और बैटरी कितना ज्यादा खर्च हो जाता है आपको भी पता है कई बार तो पूरा सीचोप तक हो जाता है लेकिन अब जैसे आप अपने फोन में मतलब की जो फोन है उससे आप चाहे बंद करके आप फिर यह कर सकते हो and सबसे चीबात यह है न सिप आप ऐसे करोगे आपके फोन की जो screen ना on हो जाएगी आप यहाँ पर देख लीजे जादू मतलब कि एक प्रकार से यह काफी unique and काफी interesting trick है just आपको sensor के उपर ऐसे हाथ रखना है and आपका जो screen है पूरी तरह से बंद हो जाएगा and on करना है बस आपको ऐसे कर देना है screen जो है on हो जाएगी यह मतलब कि काफी interesting trick है इससे सबसे ज़्यदा आपके phone की battery पे impact पड़ेगा and आपके phone की battery life काफी ज़्यदा increase हो जाएगी काफी healthy हो जाएगी सबसे ज़्यदा तो तब जब आप अपने phone को pocket में रखते हो purse में रखते हो या फिर कहीं पे भी ऐसे रख देते हो ऐसे में बस आपको अपने sensor के उपर ऐसे हाथ या फिर कुछ भी रख देना है automatic screen बंद हो जाएगी on करना है simple सा काम करोगे अलग-अलग settings मैंने बताए है on करने के इसका फायदा क्या है जब आप अपने phone को pocket से बाहर निकालोगे न automatic उसका जो screen है on हो जाएगा और ऐसे ये lock screen का दिया गया है बस आपको इसके उपर ऐसे रखना है आपकी जो screen है बंद हो जाएगी on करने के लिए बस आपको ऐसे करना है आपकी phone की screen on हो जाएगी तो इस step से दोस्तों आप इस application का फायदा उठा सकते हो और अपने phone की battery को बचा सकते हो तो I hope guys आपको ये trick और ये application पसंद आया होगा अगर आपको ये video पसंद आया तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना थेंक्यू गाइस बाइबाइबाइब टेक केर